बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। asslam o alaikum dosto, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे प्यार दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही क्रंची चिकन zinger स्ट्रिप्स की Recipe लेके आया हूं। मैं आपको बताऊंगा कि कौन से सीक्रेट मसाले हैं, कैसे ये क्रिस्पी बनता है, क्रम्स बनाने का सही और आसान तरीका कौन सा है, साथ ही साथ कटिंग कैसे करनी है, सफाई कैसे करनी है, मतलब कि इंशाअल्लाह ए टू ज़ी आज मैं आपको इस Recipe के बारे में बताऊंगा। सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, चिकन फिले जब हम मार्केट से लेके आते हैं बोनलेस, तो आपने इस तरह का पूरा लेके आना है और इसको धोने का ये तरीका होता है कि दो टेबल स्पून आपने इसमें सिरका ऐड कर देना है और ढेर सारा पानी के इसमें डूब जाए, ठीक है। दस मिनट आपने ऐसे रखना है। इससे क्या होता है कि जो चिकन होता है उसको हमें धोने में आसानी होती है, अदरवाइज़ ये टाइम ले लेता है, ठीक है। इसको रख देंगे दस मिनट, उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब आप इसको जब धोएंगी ना तो आप देखेंगे कि कितनी आसानी से धुल जाता है, ठीक है। तो इसको हम खुले पानी से अच्छे से धो के लेके आते हैं। अब बात आ जाती है कटिंग की। कटिंग बहुत मैटर करती है इस Recipe में, ठीक है। तो बीच में से इसको हम कर लेंगे दो और उसके बाद चिकन फिले की बैक साइड पे आपको इस टाइप का एक गोश्त का पीस नज़र आता है, इसको आपने रिमूव कर लेना है, छुरी का मुँह थोड़ा सा ऊपर रख के, ताकि नीचे वाली ये जो मेन चीज़ है फिले वो बारीक ना हो जाए ज़्यादा, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ इसकी कटिंग कैसे करनी है। ये देखें, बिल्कुल सेम साइज़ की आपने इस तरह, जिस तरह से हम आलू की फ्राइज़ बनाते हैं ना, उस तरह से आपने इसकी कटिंग कर लेनी है, ठीक है। और जहाँ से आपको लगे कि ये बहुत मोटा है वहाँ से आप बीच में से दो कर लें। चलिए जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये तकरीबन सात सौ आठ सौ ग्राम के करीब गोश्त है। तो मसाले आप ध्यान से देखिएगा क्या जाना क्या नहीं जाना। तो यहाँ पे सबसे पहले वन टेबल स्पून इसमें सिरका ऐड करेंगे और वन टेबल स्पून ही चिल्ली सॉस और वन टेबल स्पून सोया सॉस। अगर ये तीनों नहीं अवेलेबल तो स्किप कर दें, कोई इतने ज़रूरी नहीं है, ठीक है। लहसुन पाउडर ऐड कर रहा हूँ हाफ टी स्पून। आपके पास फ्रेश अदरक लहसुन हो वो आप ऐड कर दें वन टेबल स्पून, ठीक है। आ, नमक इसमें एक टीस्पून से थोड़ा कम ही जाएगा, नमक इसमें थोड़ा सा कम है क्योंकि सॉसेस काफ़ी हैं। काली मिर्च ऐड करेंगे हाफ टी स्पून और हाफ टी स्पून ही लाल मिर्च ऐड करेंगे। और इसमें कोई चीज़ ज़ीरा या खुश्क धनिया पाउडर या गरम मसाला आपने कुछ भी ऐड नहीं करना, ठीक है। मिक्सिंग कर देंगे। और इसी दौरान अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जनाब, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें। ये आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से उनके नाम होता है, ठीक है। चलिए जी, अच्छे से मिक्सिंग के बाद इसको हम रखते हैं साइड पे। अब बात आ जाती है क्रम्स की, जो कि बहुत ही अहम चीज़ है, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खूबसूरत सा एक बॉल लेंगे और उसमें तकरीबन डेढ़ कप के करीब हमने मैदा लेना है, जिसको हमने अच्छे से छान लेना है, ठीक है। अब इसकी भी फ्लेवरिंग बहुत ज़रूरी होती है, मतलब इसमें भी कुछ मसाले जाते हैं, तो उसमें हमसे सबसे पहले लहसुन हाफ टी स्पून जाएगा पाउडर, नहीं है तो स्किप कर दें। नमक भी हाफ टी स्पून ऐड कर देंगे, लाल मिर्च का पाउडर हाफ टी स्पून ऐड कर देंगे और बस, ठीक है, और कुछ नहीं ऐड करेंगे। इसको आपने अच्छे से मिक्स कर देना है, ठीक हो गया। तो यहाँ पे आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है कि अदरक लहसुन का अगर आपके पास ये पाउडर नहीं है तो इसमें आप स्किप कर दें, वो पेस्ट वाला आपने ऐड इसमें नहीं करना, ठीक है।
चलें जी, अब इसकी आपने मिक्सिंग कैसे करनी है, मतलब कि क्रम्स कैसे बनाने हैं। तो ये है चिकन हमारे पास, तकरीबन 15-20 मिनट इसको हमने स्टे दिया है। अब इसके ऊपर हमने ऐड करना है एक अंडा, ठीक है। अंडा मैंने जब मैरिनेशन की तब ऐड नहीं किया था, क्योंकि अंडे का मैरिनेशन से कोई ताल्लुक नहीं होता। यहाँ पे हम अंडा इसलिए ऐड कर रहे हैं कि इससे जो क्रंच इसका बनेगा ना ऊपर, मतलब इसका जो क्रम्स बनेंगे वो बहुत क्रंची होंगे, खस्ता होंगे, मतलब कि जब आप बाइट करेंगे तो वो करच करके फ़ौरन से टूट जाएगा और इसमें एक फुलाव भी आएगा अंडे की वजह से। ठीक हो गया। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब यहाँ पे हमारे पास पानी है एक बाउल में और इधर है मैदा। आपने जिस चीज़ का ख्याल रखना है वो ये कि जब आपने एक स्ट्रिप को इसमें ऐड करना है मैदे में, गीला हाथ आपने लेफ़्ट साइड पे रखना है और जो खुश्क हाथ है वो राइट साइड पे। राइट साइड के दाएं हाथ से आपने इसके ऊपर अच्छे से मैदा लगा के दबाना है ताकि इसके ऊपर चिपक जाए, जुड़ जाए और उसके बाद एक्स्ट्रा उतार के आपने पानी वाले बॉल की तरफ ले जाना है, ठीक है। पानी में एक दफ़ा डिप करके फ़ौरन निकाल देना है, फिर एक्स्ट्रा पानी उतार के दोबारा मैदे में ऐड कर देना है। अब ये गीला हाथ आपने वापस ले जाना है, ठीक है। गीले हाथ को आपने मैदे के अंदर नहीं डालना, वरना मैदा आपका गीला हो जाएगा और वो सही से ऊपर चिपकेगा नहीं, ठीक है। दोबारा ऊपर मैदा लगा के आपने इस तरह से दबाना है, इसको दबाएंगे, इससे मैदा ऊपर जुड़ जाएगा और इसके ऊपर एक मरोड़ियाँ सी बन जाएंगी जिसको हम क्रम्स बोलते हैं, ठीक है। अगर आपको एक्स्ट्रा क्रम्स चाहिए तो आप दोबारा इसको पानी में डिप करके भी एक दफ़ा ऊपर मैदा लगा सकते हैं, वो डबल कोटिंग हो जाएगी, वो बहुत मोटी हो जाती है। चूँकि चिकन बारीक है तो इतनी कोटिंग जो है वो काफ़ी है, ठीक है। मैं आपको फिर से एक दफ़ा बताता हूँ, जो बिल्कुल प्रोफेशनल प्रो तरीका है वो ये कि फिर आपने जब स्ट्रिप्स ऐड करनी है, चिकन ऐड करना है, तो लेफ़्ट राइट हैंड से जो खुश्क है उसे आपने मैदे के अंदर इसको डिप करना है, इस तरह से दबाना है ताकि इसके ऊपर मैदा जो है वो जुड़ जाए, ठीक है। एक्स्ट्रा मैदा उतार देंगे हिला के, फिर पानी में डिप करेंगे, फ़ौरन निकाल देंगे। पानी ठंडा गर्म कुछ नहीं होता, जो आपका रूम टेम्परेचर जो नल में आता है वही यूज़ करते हैं। दोबारा से ऊपर मैदा लगाएंगे, फिर एक दफ़ा दबाएंगे ताकि मैदा खुश्क इसके ऊपर चिपक जाए, जुड़ जाए, ताकि इसके ऊपर वो मरोड़ियाँ सी जो होती हैं वो बन जाएं, ठीक है। ये देखें कितनी आसानी से हो गया। अब आपने सभी चिकन को इस तरह से एक दफ़ा बना लेना है। ऑयल गर्म करने के बाद आपने ये काम नहीं करने, क्योंकि ये टाइम ले लेता है थोड़ा सा। तो ये देखिए, उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जब आपने इनको फ्राई करना है लो टू मीडियम, लो यानी कि फ्लेम होना चाहिए, ज़्यादा फ्लेम नहीं करना, क्योंकि ये जो मैदा है ऊपर ये फ़ौरन से जल जाएगा, अंदर चिकन जो है वो कच्चा रह जाएगा और इसकी कलर, इसका जो कलर वो भी ख़राब हो जाएगा। लो टू मीडियम फ्लेम के ऊपर हमने इसको फ्राई करना है और उसके बाद जब ये थोड़ा सा पक जाएगा तब भी आपने इसको छेड़ना है, ये ना हो आप उसकी कोटिंग पहले ही हिला के जो है वो उतार दें, ठीक है। थोड़ा सा तकरीबन दो मिनट बाद मैं इसको पलट रहा हूँ और नॉर्मल सा फ्लेम है, देख लें ज़्यादा नहीं है, ताकि अच्छी तरह से कुक हो और इसके जो क्रम्स हैं वो भी जले नहीं, वो भी हार्ड ना हो जाए ज़्यादा। वैसे तो अंडे का इस्तेमाल हमने किया है, बिल्कुल हार्ड नहीं होंगे, ठीक है। पाँच से छः मिनट का इसकी टाइमिंग है फ्राइंग की, उसके बाद ये शानदार तरीके से कुक हो चुके हैं। चलिए जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें, नेमतें और बरकतें जो दूसरे हाथों में आपको KFC style zinger तैयार है, fried chicken तैयार है। इसी तरह टेन मिनट्स रेसिपीज़ के लिए, क्विक रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल के सेक्शन में जाइए। दुआ में याद रखिएगा। वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।